बारत भी कुरोना वाइरस का प्रिसार अब तेजी से बढ़ने लगा है। पॉस्टिम मरीजों के साथ वाइरस से मरने वालों की संख्या में भी इजाफा हो रहा है। लिहाजा पूरा देश इस हालत से चंतित है। केंद्र सरकार से लेकर राज सरकारे पूरी तरह एक्टिव हो गई है। पुरी देश में जन्ता कर्फियों के बाद 22 राजियों के 75 जिलों में लॉकडाउन लागो कर दिया गया है। ट्रेन, मेट्रो, बस, सेवा जैसी सारजनिक ट्रांस्पोर्ट सेवाएं भी बंद कर दी गई है। सरकार की तरफ से ये सकत कदम इसली उठाए गये हैं ताकि कुरोना वाइरस के कम्यूनिटी प्रसार को रोका जा सके। इस खत्रे के मद्दे नजर सरकार जन्ता को घर में बंद रखने के लगभग सभी कदम उठा चुकी है या उठा रही है। लेकिना बागी क्या? सरकार अब कुरोना वाइरस से कैसे लड़ेगी? इसके लिए आप वो कदम उठाए जा रहे हैं जो सबसे ज़्यादा कारगर है। बता दे आपको कि कुरोना वाइरस की सबसे खतरनाक बात ये है कि शुरुवात में नॉर्मल रिपोर्ट वाले लोग भी बाद में पॉजिटिव निकल जाते हैं। दूसरी तरफ ये वाइरस संक्रमित व्यक्ति के टच में आने ये संक्रमित सर्फेस से भी पैल जाता है। भारत में अब तक कि कुरोना मरीजों को देखा जाए तो वो लगबग सभी विदेशों से लोटे में हैं। या विदो इससे लोटे लोगों की संपर्क में आये हैं। लिहाजा अब ऐसे लोगों की पहचान की जा रही है जो पिछले कुछ वक्त में विदेशों की आत्रा कर लोटे हैं महराश्च सरकार ने इस मसले पर एक एडवाईजरी जारी की है और लोगों से कहा है कि अगर किसी की विदेश ट्रैवल हिस्ट्री रही है और उनके अंदर कोरोना से जुड़े कोई भी लक्षण है तो वो सरकारी अस्पतालों को सूचित करें दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने इसे एक कदम आगे बढ़ते हुए निर्णा लिया केजरीवाल सरकार ने सभी जिलादिकारियों को एक मार्च के बाद विदेश से लोटे यात्रियों की पैचान करने की जिम्मेदारी दी है विदेश से लोटे ऐसे 35,000 लोगों की पैचान कर ली गई है इसके बाद अब इन सभी लोगों को 14 दिन तक निगरानी में रखा जाएगा बता दे कि दिल में कोरोना वाइरस के अब तक 27 केस आये हैं इन में से किस मरीज ऐसे हैं जो विदेश से आये थी दिल में एक मौत भी हुई है हाला कि देश के बड़े हिस्से में लोगडाउन लागू है और पीम नरेंडर मोदी ने सभी राज्य सरकारों से कहा है कि इसका सकती से पालन कराए बाजो जिसके कुछ केस ऐसे भी है इस सामने आये है जिनमें क्वारेंटाइन की मुहरवाले लोग भी सार्वजनिक जगहों पर देखे गए है SPN 9 News रूम से शृतिक रिपोट